नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MD Classes के यूट्यूब चैनल में। रेलवे group d की परीक्षाएं अगले दो से तीन महीनों में होने वाली है, जैसा कि आप सभी को पता है। ऑलरेडी रेलवे ने कई सारे ऐसे ईमेल्स का रिप्लाई भी दे दिया है, ये भी आप लोगों ने देख लिया होगा। दोस्तों, अगर हम मान लें कि रेलवे की परीक्षा अगले दो से तीन महीनों के बाद हो रही है, तो हमें किस तरीके से अपनी तैयारी को कंटिन्यू करना चाहिए, किस तरीके से हमें तैयारी को रखना चाहिए, क्योंकि मैंने खुद एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल से कई सारे एग्जाम खुद क्वालिफाई करे हैं, तो मैं आपको ये चीज बता सकता हूं कि हमें किस हिसाब से आगे आगे प्रिपरेशन करनी चाहिए। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। आपको पता है कि मई ऑलरेडी चल रहा है, अगर मई के आपके यहाँ पे सात से आठ तारीख आज हो चुकी है। अब आपको अगर मई हम छोड़ दें और मई में बचे हुए दिनों को अगर देखा जाए, उसको जून जुलाई का महीना भी ले लो, तो हम दो से तीन महीनों में किस हिसाब से रेलवे की परीक्षाओं की तैयारी कर सकते हैं। एनटीपीसी का फेज का जो पेपर, उसके बाद जो सातवां फेज एनटीपीसी का खत्म होगा और रिमेनिंग के बाद रेलवे जरूर अपनी सारी group d और सभी परीक्षाएं बिल्कुल तेजी से स्टार्ट कर देगा। ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, हर एक बारीकी को समझेंगे। टॉपर्स क्या ऐसा करते हैं कि वो सिलेक्शन ले जाते हैं, और भी जितनी जानकारी होंगी वो इस वीडियो में देखने वाले हैं। सबसे पहले आते हैं यार सिलेबस क्या है, उसके बारे में जरा जानकारी आप ले लो, बढ़िया से इस बात को समझिएगा। रेलवे अगर हम group d की बात करते हैं, स्पेशली फॉर group d, तो हम यहाँ पे देख पाएंगे कि मैथ्स के हमारे पास पच्चीस क्वेश्चन आते हैं, पच्चीस नंबर के आएंगे। रीजनिंग के तीस क्वेश्चन आएंगे आपके पास, यहाँ पे तीस नंबर के आएंगे। पच्चीस क्वेश्चन आपके अलग से सिर्फ और सिर्फ साइंस के आते हैं, और यहाँ पे बीस क्वेश्चन आपको जीके, जीएस और साथ ही साथ करंट अफेयर्स, मतलब कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स सब कुछ, और साथ ही साथ आपको करंट अफेयर्स भी देखने को यहाँ पे मिलेगा बीस क्वेश्चन में। अब यहाँ पे स्कोरिंग सब्जेक्ट क्या क्या है, जरा इस पे ध्यान दो। अच्छा, क्या मैथ में पच्चीस में पच्चीस को लाना आसान है? बिल्कुल आसान है। मैं आपको बताऊंगा कैसे आसान है। मैं तो इतनी गारंटी दे दूंगा कि आप चौबीस नंबर तेईस नंबर आसानी से कर पाओगे। अगर आपको विश्वास ना होगा, मैंने सिर्फ और सिर्फ एनटीपीसी के लिए एक महीना पढ़ाया था। आप में से तो बहुत सारे बच्चे होंगे जो तीस क्वेश्चन एनटीपीसी के आराम से छब्बीस से सत्ताईस मात्र एक महीने के पढ़ाई में करे होंगे। अगर आपने किया है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। रीजनिंग की man one of the best faculty, twenty five plus number ले लाना उनका काम है, किसी भी तरीके से, चाहे रीजनिंग कैसी भी आ जाए। साइंस के रहमान सर बहुत बढ़िया फैकल्टी है। देखो साइंस में ये होता है कि बहुत अंदर तक की बातें कभी-कभी पूछ लेता है, क्योंकि सिर्फ साइंस ही आता है। वो आपको पीसेस लेवल तक की पढ़ाएंगे। और ये मैं बिल्कुल उनसे कहा हूं कि सर इतना अंदर तक पढ़ाओ बच्चों को कि बच्चे हर चीज जान जाए। और पच्चीस मुझे मुझे हर बच्चे का बीस से बाईस नंबर चाहिए, लाना बहुत मुश्किल है, लेकिन कर जरूर पाओगे, इस बात की मेरी गारंटी है। और बीस क्वेश्चन आपके जो आने, इसमें से आपको दस से बारह मैं बोलूंगा, क्योंकि आपके इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं, करंट अफेयर्स भी आ जाता है, वो क्लियर है कि नहीं क्लियर है, बहुत सारे इशू हो जाते हैं। तो टारगेट आपका ये होगा कि आपको किसी भी तरीके से जो आपका रा स्कोर है ना, वो अस्सी प्लस जाना चाहिए, बस इतनी बात आपको पता होनी चाहिए। रा स्कोर अस्सी प्लस जाएगा, बहुत अच्छा कर पाओगे, आराम से कर पाओगे। मैंने दस नंबर यहां कम करे, पांच नंबर यहां कम करे और पांच नंबर इन दोनों मिला के कम कर दिए, तो आपके रा स्कोर अस्सी ऐसे ही आ जाएंगे। मान लो नहीं भी आते हैं, बड़ा अगर टारगेट लेके चलोगे भाई तो छोटा टारगेट तो ऐसे ही अचीव कर पाओगे। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे? आपने बड़ा टारगेट सोच रखा है तो छोटा तो ऐसे ही अचीव कर पाओगे बिना किसी परेशानी के, है कि नहीं है? सबसे बड़ी बात तो यही आती है, तो वही बस हमें सोचना है। ये बात आपको एकदम क्लियर हो गई, इतनी बात सबको समझ में आ गई। अब आते हैं, बात करते हैं बच्चे दो महीनों में।
मैं टॉपिक वाइज चीजों के ऊपर बात करूंगा। सबसे पहले अगर मैं मैथ ले लेता हूं तो जरा आपको समझाता हूं कि क्या हो रहा है मैथ्स में और कैसे आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। दोस्तों आपको पता है, मैंने जब पहली बार सीजीएल दिया था 2017 का, तो मेरी मैथ्स में 50 में 50 नंबर प्री में आए थे। 2020 दिया फिर 50 में 50 नंबर, सॉरी 2019 जब दिया था तो फिर 50 में 50 नंबर। कैसे आए ये? सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से, कॉन्सेप्ट क्लियर से और मेहनत करने से ये नंबर अपने आप आ जाएंगे। और कोई बहुत ऐसा नहीं अजूबा कि जो फुल मार्क्स लेकर आता वो कहीं किसी दूसरे धरती से आता है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। सब यहीं के हैं, सब यहीं कर रहे हैं और सब यहीं बहुत बढ़िया करके भी दिखा रहे हैं। क्या करना होता है ध्यान से समझिएगा। आपके दो पार्ट होते हैं मैथ में, एक होता है अरिथमेटिक और एक जो आपका पार्ट होता है वो होता है एडवांस का। अरिथमेटिक में आपके पास टाइप्स, नंबर ऑफ टाइप्स बहुत ज्यादा होते हैं। अरिथमेटिक में जो खेल होता है वो लैंग्वेज का बहुत ज्यादा होता है। एडवांस में बेसिक्स बहुत अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। देखो क्लियर तो दोनों में बेसिक होना चाहिए, मैथ में बेसिक नहीं क्लियर तो अच्छे लेवल के क्वेश्चन या फिर जो अलग आगे क्वेश्चन वो ऐसे भी नहीं कर पाओगे। बेसिक आपके दोनों जगहों पे आपके क्लियर होने चाहिए, ये बात सिंपल से सबको पता होगा, ठीक। अरिथमेटिक एडवांस दो पार्ट में डिवाइड होता है। मैं मान लूं कि ढाई महीने बाद आपका पेपर या तीन महीने के बाद आपका पेपर है, तो क्या आप ये टारगेट कर सकते हो कि डेढ़ महीने में आप पूरा का पूरा मैथ के दोनों के दोनों जहां से भी आपने पढ़ रखा हो, चाहे आपने किसी पेड कोर्सेज में पढ़ रखा हो, फ्री क्लासेस में पढ़ रखा हो, कहीं भी पढ़ रखा हो, तो डेढ़ महीना, चलो मैं आपके लिए थोड़ा बढ़ा देता हूं, मैंने डेढ़ महीना ही सोच रखा था, आपके लिए मैं इसको दो महीना कर देता हूं, तो क्या आप दो महीनों में आराम से पूरा सिलेबस खत्म कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे? कर लोगे ना? दो महीना अगर आपने सिलेबस खत्म, बचा एक महीना आप क्या करोगे? सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करोगे। और प्रैक्टिस कहां से करोगे? मैं आपको फ्री में प्रैक्टिस कराने वाला हूं सारे के सारे चैप्टर्स की। मैं कोई भी एक किताब उठा लूंगा, खत्म करा दूंगा, क्योंकि मैंने आपको पता है बहुत सारे बच्चों की शिकायतें आई थी, सर आप शुरू कर करते हो लेकिन वो खत्म नहीं करते हो। तो मैंने लॉकडाउन सीरीज शुरू तो किया, बीस दिन का मैंने कहा था कि लॉकडाउन सीरीज चलेगा, उसमें मैंने छह पार्ट करा दिया, आज उसका सातवां पार्ट है, शाम को सात बजे, उसमें बहुत सारे, मैं उसको पूरा बीस पार्ट कंटिन्यू करूंगा। देन मैं कोई एक किताब उठा के उसको पूरा सॉल्व करा दूंगा, आपके लिए वो भी परेशानियां बिल्कुल खत्म हो जाएंगी, ठीक। मैथ आपको ऐसे करना है। चैप्टर वाइज कैसे, पेड कोर्सेज चाहोगे तो भी कर लो, पेड कोर्सेज नहीं कर पा रहे हो तो आपके लिए फ्री में भी, जैसे आपको मानो टाइम एंड वर्क पढ़ना है तो आप गूगल यूट्यूब पे लिखो टाइम एंड वर्क, आगे लिख देना MD Classes, तो मेरी पूरी की पूरी टाइम वर्क की क्लास मिल जाएगी, आप आराम से वहां पे कर सकते हो। अदरवाइज पेड कोर्सेज में भी आप जाके कर सकते हो, कहाँ पे, MD Classes app पर। दोनों ऑप्शंस आपके पास है, जो आपकी इच्छा करे आप वो कर सकते हो। मैथ आप इजीली ऐसे खत्म कर पाओगे। रीजनिंग की बात आ जाते हैं। रीजनिंग एक ऐसा टॉपिक है जो लगभग लगभग देखा जाए तो हर बच्चे को रीजनिंग आता है। बिल्कुल सही बात है भाई। मैंने कहा दो चार छह आठ, अगला नंबर बताओ, तुरंत बोल पड़ोगे सर जी दस। क्या इतना आसान रीजनिंग आएगा? नहीं, इतना आसान तो नहीं आएगा, लेकिन इससे बहुत कठिन भी नहीं आ जाएगा कि ऐसा कुछ दे दिया भैया समझ ही नहीं पा रहे हैं क्या कर पाएंगे, इतना भी कठिन नहीं आने वाला। group d की परीक्षाएं यहां जो मायने रखेगी वो स्पीड एंड एक्यूरेसी मायने रखेगी। अगर आपने स्पीड बराबर रखी, एक्यूरेसी बराबर रखी, फोड़ के आ जाओगे, ये बात की मेरी गारंटी है। क्लियर?
ये बात समझना। रीजनिंग में आपको सिर्फ और सिर्फ करना है प्रैक्टिस। बाकी जो छोटे छोटे चैप्टर, जैसे कई सारे बच्चों को डाइस नहीं आता, कई सारे बच्चों को क्लॉक नहीं आता, कई सारे बच्चों को कैलेंडर नहीं आता, तो आप डालना dice MD classes, clock MD classes, तो रीजनिंग वाली मैम की या मेरी कोई वीडियो मिलेगी, आप देख लो। डेढ़ महीना क्या एक महीने में आपको जो जो चैप्टर नहीं आते आप उसको कंप्लीट करो, देन रीजनिंग की कोई बुक उठा के प्रैक्टिस कर लो। मैं मैम की लॉकडाउन सीरीज खत्म होने के बाद अभी उनकी नहीं चल रही बिकॉज ऑफ कोविड का मामला चल रहा है, थोड़ा सा उनके पास प्रॉब्लम भी है, तो मैम की जैसे ही क्लास खत्म होगी तो मैं मैम से भी गुजारिश करूंगा कि वो भी जल्दी से जल्दी लॉकडाउन सीरीज को खत्म करने के बाद एक कोई बुक उठा ले और पूरी प्रैक्टिस करा डाले। ओके गाइज, अब आते हैं साइंस की बात। बहुत बड़ा पोर्शन है और 25 क्वेश्चन मात्र साइंस के आ रहे हैं group d में, सबको ये बात पता है। साइंस के रमान सर आ रहे हैं आप सभी के लिए, वो फ्री क्लासेस लेंगे, पेड क्लासेस वो ज़्यादा लेंगे क्योंकि ऑलरेडी उनके पास समय बहुत कम होता है। One of the best faculty मैं बोलूँगा, और जब आप उनसे मिलोगे, सनाहुर रहमान उनका नाम है, बहुत बेहतरीन है, वो आपको साइंस यहाँ पे कवर करा देंगे, तो साइंस का झंझट हट जाएगा। अदरवाइज कोई भी बुक उठा लो, चाहे लूसेंट ले लो, चाहे कोई भी ले लो, साइंस एक बार पढ़ डालो, दोबारा फिर पढ़ डालो, तीन बार रिवीजन कर डालो, मामला फिट हो जाएगा। देन आपके पास बचा GK section, current affair section. तो करंट अफेयर सुबह नौ बजे, आपको पता है कि जो है यहाँ पे जो हम यूपीएसआई का बैच लेकर आ रहे हैं उसमें आपको करंट अफेयर्स कंप्लीट हो जाएगा, तो आप वहां से करंट अफेयर्स तो कर ही लोगे। बाकी धीरे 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 हम आपको साप्ताहिक करंट अफेयर देखने लग जाएंगे, वो भी कर पाओगे। मतलब अगर मैं मोटा माटी बोलूँ तो एक चीज ये समझ लेना कि अगले तीन महीने आपकी अपनी लाइफ के बहुत बेहतरीन होने वाले हैं। मैंने एक कोर्स जो है अपने टेलीग्राम चैनल पे बच्चों के साथ शेयर कर रखा था। टेलीग्राम पे आपको बहुत सारी पीडीएफ मिल जाती हैं, तो वहां पे मैंने आपको शेयर कर रखा था। एक बार आप वहां पे पूरा मैं आपको दिखाता भी हूँ कि कितना बेहतरीन तरीके से जो है वो टेलीग्राम का तगड़ा है कि जो है एक सेकंड, बहुत मजा आएगा आपको समझना। इस लॉकडाउन के बारे में एक बड़ी अच्छी बात कही गई थी, क्या है वो बात, जरा आपको एक बार ध्यान से देखना, आप कहोगे जिस छात्र ने अभी का समय ढंग से इस्तेमाल कर लिया तो वह समझो कि शून्य से शिखर तक पहुंच गया। ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि आप छात्र हो, छात्र जीवन में संघर्ष है, हर जीवन में संघर्ष है। अगर जिंदगी में कभी भी आगे बढ़ने की कोशिश करोगे तो संघर्ष मिलेगा ही मिलेगा। अगर आपने इस समय का सही से उपयोग किया तो आप शून्य से शिखर पहुंच सकते हो। हो सकता है आप पढ़ाई कर रहे हो, हो सकता है नहीं कर रहे हो, पर 10 लाख जो है वो छात्रों में यकीनन 10,000 ऐसे बच्चे होंगे जो इस कोरोना काल में भी एक छोटे से कोठरी में बैठ के अपने आप को मजबूत बना रहे होंगे, अपने आप को घिस रहे होंगे और वही सिलेक्शन लेकर जाएंगे। और मुझे पता है आप में से MD Classes का हर एक बच्चा वो कोठरी में बैठ के पढ़ने वाला है इस समय, जो अपने आप को सुरक्षित भी रखेगा और अपने आप को सिलेक्शन भी दिलवाएगा। और ये बिल्कुल आप कर सकते हो। ये ना सोचो पेपर होगा कि नहीं होगा, प्राइवेटाइजेशन तो नहीं हो जाएगा। आपको पता है पहले ही सरकार ने बात कह दी कि प्राइवेटाइजेशन जो भी होगा ये इन वैकेंसी से कोई मतलब नहीं होगा, इनके बाद का मतलब होगा। और वैसे भी नौकरी अगर आप पढ़ोगे तो जरूर लगेगा, कोई ऐसा तोप नहीं है नौकरी नहीं लगेगा। लोगों ने छोड़ रखी, मैंने खुद नौकरी छोड़ रखी है। क्यों छोड़ रखी है?
क्योंकि मुझे दूसरा काम पसंद था। मुझे नौकरी मिली ना, कैसे मिली भाई? पढ़ा तभी तो मिली, तो आपको पढ़ना नहीं मिलेगा। मैं आपको बहुत सारे लोगों से मिलाऊंगा जो 2017-16 वैकेंसी group d में सेलेक्टेड है। आखिर कैसे? मैंने उन्हीं के तो सैलरी स्लिप दिखाई थी। तो आप सिलेक्शन जरूर होगा, बस आपको जरूरत है तो मेहनत करने का, जरूरत है तो पढ़ने का, और आप कर भी सकते हो मेहनत, तो आप पढ़ भी सकते हो तगड़े तरीके से। अभी यूट्यूब पे कौन कौन से हम फ्री क्लासेस लेकर आ रहे हैं जरा देख लो एक बार। तो अभी हम 9 बजे से लेके 1 बजे तक यूपीएसआई को टारगेट कर रहे हैं। अगर आपने फॉर्म नहीं भरा तो भर दीजिएगा। सात से, अ, सात बजे से लगातार कंटिन्यू हो जाती है लॉकडाउन सीरीज, जो मैं मैथ्स वाला लेकर आ रहा हूं, ये लॉकडाउन सीरीज आपके लिए कंटिन्यू हो जाती है 7 बजे से। अब बताओ क्या चाहिए इससे ज्यादा? आओ पढ़ो तो आप, अब पढ़ने की कोशिश भी नहीं करोगे तो फिर कैसे काम चलेगा? और ये कहोगे नहीं सर जी पेपर ही नहीं होगा, पेपर नहीं होगा, तो जिस दिन पेपर होगा बेटा उस दिन किसी लायक भी नहीं बचेंगे हम लोग। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? तो मेहनत करो, जोरदार मेहनत करो, जबरदस्त मेहनत करो, जितना कर सकते हो उतना मेहनत करो, बस करके दिखा दो। 7 बजे मिलेंगे लॉकडाउन सीरीज अलजेब्रा का पार्ट 2 में। तब तक के लिए bye bye, good night, take care, thank you so much guys, thank you.